नमस्कार। उत्तराखंड में ख़ास तौर पर अगर अभी क्योंकि देहरादून से आप ये मेरा वीडियो देख रहे हैं तो भयंकर तूफान बीती रात रहा और उसकी एक झलक आपको इस वक्त आसमान में मौसम के रूप में भी दिखाई दे रही है। अभी भी हल्की हल्की बूंदाबांदी और बरसात यहाँ पर जारी ही है। लेकिन इन सब के बीच दिल्ली में राष्ट्रीय मीडिया में मीडिया पर नज़र रखने वालों में, मीडिया को लेकर उत्सुकता रखने वालों में एक अलग तरह का भूचाल आया हुआ है, क्योंकि विपक्ष के गठबंधन इंडिया ने चौदह एंकर्स को बॉयकॉट किया है। बैन नहीं किया है, बॉयकॉट किया है। बैन और बॉयकॉट में यहाँ डिफरेंस है। बैन होते हैं सरकार की तरफ से, बॉयकॉट अपनी इच्छा अनुरूप जब आपको लगे कि किसी के साथ रहना या किसी के साथ खड़े दिखना या किसी पर्टिकुलर व्यक्ति पर आपको यकीन नहीं है, उनके द्वारा दी जा रही सुविधाओं पर यकीन नहीं है, तो वहाँ पर बॉयकॉट की स्थिति आती है, बहिष्कार की स्थिति आती है। तो इन चौदह एंकर्स को बैन किया गया है और इसकी जानकारी मैंने आपको पिछले वीडियो में भी दी थी कि अब ये संभव है और एक सब ग्रुप है जो इस पर काम कर रहा है। फाइनली वो चौदह नाम सामने आ गए हैं। नाम इंपॉर्टेंट नहीं है इसलिए उन पर हम नहीं जाएंगे, लेकिन उसके बाद से क्या-क्या हुआ। बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि सिर्फ यही चौदह नाम क्यों, अभी तो ऐसे और भी बहुत सारे लोग हैं जिन पर किसी ना किसी एक्स वाई जेड वजहों से उनको इस लिस्ट में जगह नहीं दी गई। दूसरी समस्या ये निकलकर सामने आ रही है कि जिस तरह से ये बहिष्कार हुआ है, क्या ये सही है या ये गलत है। फिर तीसरी तस्वीर इसमें ये निकल कर आ रही है कि आपने इन्हें बहिष्कार किया क्योंकि ये आपके अनुरूप डिबेट नहीं करते, तो कल को इस बात की क्या गारंटी है कि कोई भी व्यक्ति या कोई भी जर्नलिस्ट जो आपसे सवाल पूछेगा और वो सवाल अगर आपकी पसंद का ना हुआ या आपको ठीक ना लगा, क्योंकि ये तो बड़ा सब्जेक्टिव है ना, किसको कौन सा सवाल ठीक लगेगा नहीं लगेगा, तो फिर क्या उनके साथ भी वैसा होगा। और इसमें अगली बड़ी बात निकल कर ये आती है कि आईएनबी मिनिस्टर अनुराग ठाकुर ने इमरजेंसी की याद दिलाते हुए कह दिया कि ये तो इमरजेंसी वाला काल, आपातकाल एक बार फिर से विपक्ष के गठबंधन ने वो तस्वीर दिखा दी है। लेकिन फिर सवाल यह है कि आज आपके सामने सत्ता पक्ष है, आपके सामने विपक्ष है। विपक्ष ने एक मैसेजिंग कर दी है। ये मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि इसको आप कोई ऐसा फैसला मत समझिए कि इससे कुछ बदलने वाला है या कुछ चेंज हो जाएगा। और ये देखिए, यहाँ पर ऐसा तो नहीं है कि बॉयकॉट पहली बार हुए हैं, बहिष्कार पहले पहले भी होते रहे हैं। उसकी एक दिलचस्प कहानी भी मैं आपको आगे बताने वाली हूँ। लेकिन बहिष्कार इस बार जो हुआ है किसी एक पार्टी ने नहीं किया है, अट्ठाईस पार्टियां हैं इस गठबंधन में। तो अब आप ये सोचिए कि जब डिबेट्स होती हैं, डिबेट्स होंगी कैसे? मसलन आपने एक विषय उठाया, मानिए चलिए इंडिया और भारत पर ही डिबेट हो रही है, उसमें आपने चार या पांच लोगों को आमंत्रित करना था डिबेट में। बीजेपी की तरफ से आपके पास जो है ऑफिशियल प्रवक्ता आ गए हैं, लेकिन कांग्रेस से नहीं आएंगे, आम आदमी पार्टी से नहीं आएंगे, टीएमसी से नहीं आएंगे, आरजेडी से नहीं आएंगे, सपा से नहीं आएंगे, ठीक है। तो जो ये गठबंधन है जिनमें ये अट्ठाईस पार्टियां शामिल हैं, जब ये पार्टियां नहीं आएंगी तो फिर टीवी चैनल को क्या करना पड़ेगा? फिर टीवी चैनल उनकी जगह उनके आ, कह लीजिए समर्थकों को बिठा देगा, क्योंकि अब डिबेट तो करानी है, तो या तो आप वरिष्ठ पत्रकारों को बिठाएंगे, और आज की तारीख में किसी ना किसी का झुकाव किसी ना किसी तरफ है, तो जो आने वाले गेस्ट को ठीक लगे कि उसके नाम के साथ आप क्या देना चाहेंगे कि ये कांग्रेस समर्थक है, ये आम आदमी पार्टी समर्थक है, क्योंकि वहाँ का ऑफिशियल प्रवक्ता आपके पास नहीं आ रहा, तो आप समर्थक को बुलाएंगे और फिर आप वही डिबेट करवाएंगे। तो देखिए, टीवी का काम तो अभी भी किसी ना किसी तरह से चल जाएगा। हाँ, ये अलग बात है कि जब ऑफिशियल प्रवक्ता बैठा होता है तो उसकी एक अलग बात होती है, उन, उन, उनकी मौजूदगी का अपना एक अलग वजन होता है डिबेट में। लेकिन अगर वो नहीं आएंगे तो भी ऐसा नहीं है कि आपकी डिबेट्स नहीं हो पाएंगी। तो इसीलिए ऐसा नहीं है कि टीवी चैनल्स का कोई काम रुकने वाला है या डिबेट्स को आपने बॉयकॉट कर दिया तो डिबेट्स अब बंद हो जाएंगी, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। तो लगभग चीज़ें वैसी की वैसी ही चलती रहेंगी। लेकिन अब यहाँ से दूसरा बड़ा सवाल उठता है, जो मैंने आज अपने वीडियो का थीम भी दिया है, कि सिर्फ मैसेजिंग से क्या हो जाएगा जी, मैसेजिंग से क्या हो जाएगा? क्योंकि मैसेजिंग तो आपने कर दी, इससे पहले भी आप अलग-अलग मौक़ों पर करते रहे हैं, लेकिन 14 इंडिविजुअल्स को आप छोड़ दीजिए, ये आज यहाँ है नहीं या कल को नहीं भी होंगे, नौकरी छोड़ देंगे, कहीं और चले जाएंगे, हो सकता है कुछ और काम करने लगे, कोई और चैनल ज्वाइन कर लें। लेकिन कोई भी न्यूज़ एंकर, ये सवाल मैंने पिछले वीडियो में भी बनाया कि कोई भी न्यूज़ एंकर क्या अपने चैनल, अपने एडिटर, अपने मैनेजिंग एडिटर, अपने एडिटर इन चीफ की सहमति के बगैर वो सब बोल सकता है जो वो बोल रहा है? खासकर खास तौर पर अगर किसी पार्टी ने आपत्ति जता दी किसी एंकर के डिबेट कंडक्ट करने के तरीके पर और वो बात उसके सुपर बॉस तक पहुंच गई है और उसके सुपर बॉस को लगा कि ये कल को कोई दिक्कत पैदा कर सकती है चीज़, तो क्या वो एंकर वो बात कह सकता है? क्योंकि एंकर इंडिविजुअली कुछ नहीं है ना, वो चैनल का स्पोक्स पर्सन है उस पर्टिकुलर समय में, वो चैनल का ब्रांड है, चैनल का चेहरा है, तो क्या वो कोई ऐसी बात कह सकता है जिससे चैनल इत्तेफाक नहीं रखता है? तो इसका मतलब ये हुआ कि सिर्फ इन 14 इंडिविजुअल्स को बैन करके आपने क्या हासिल किया? अब यहाँ से दूसरी बात निकल कर ये आती है कि क्या कल को आप, मैं विपक्ष की बात यहाँ पर कर रही हूँ, विपक्षी गठबंधन की करीब 10 से 11 राज्यों में सरकारें हैं, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, कर्नाटक, तमिलनाडु, राजस्थान, छत्तीसगढ़, केरला, बिहार, इन सब जगहों पर आपकी सरकारें हैं। लेकिन पश्चिम बंगाल और दिल्ली, और आप सब भरपूर विज्ञापन देते हैं, भर भर के विज्ञापन देते हैं। विज्ञापन जो है चैनल की इनकम की लाइफलाइन है, एक बड़ा रिसोर्स है, और वो सब विज्ञापन उन सब जगहों पर जा रहे हैं जहां पर ये एंकर्स काम करते हैं, जिनको आप ये मान रहे हैं कि आपको ड्यू तवज्जो नहीं देते, जहां पर आप ये मान रहे हैं कि आपको गलत तरीके से डिबेट में दिखाया जाता है, जहां पर आप ये मान रहे हैं कि आपकी बात को रखने का अवसर नहीं दिया जाता या बीजेपी की पसंद के सवाल पूछे जाते हैं। तो अगर आप इन 14 लोगों के खिलाफ एक्शन लेने की हिम्मत रखते हैं तो कल को क्या विपक्ष का गठबंधन इंडिया, जहां जहां उनकी सरकारें हैं, जिन राज्यों में उनकी सरकारें हैं, वहां पर उन टीवी चैनल्स को विज्ञापन देना बंद करेंगे? और अगर नहीं करते तो बॉस ये आपका डबल स्टैंडर्ड है। सीधी सी बात यह है कि आपने इंडिविजुअल्स को तो बैन कर दिया, लेकिन जहां पर विज्ञापन की बात आई, जहां पर टीवी पर स्पेस मिलने की बात आई, क्योंकि टीवी का स्पेस मासेस को कवर करता है, उसकी रीच ज़्यादा होती है, वहां पर आप अपनी सरकार की उपलब्धियां विज्ञापन के रूप में देंगे। यानी एक तरफ आप आरोप लगा रहे हैं कि आपको आपकी छवि को धूमिल किया जा रहा है, आपको ड्यू स्पेस नहीं दिया जा रहा है, लेकिन दूसरी तरफ उन्हीं चैनल्स पर स्पेस पाने के लिए आप अपनी उपलब्धियां विज्ञापन स्वरूप, पैसे के स्वरूप में उनको दे रहे हैं। तो क्या आप ये कदम उठाएंगे? आज ये विपक्ष के गठबंधन से सवाल है कि आपने एक स्टैंड तो लेकर दिया जहां पर आपने मैसेजिंग कर दी, लेकिन अब सिर्फ मैसेजिंग या नैरेटिव या परसेप्शन से आगे निकलकर क्या आप ऐसा कदम उठा पाएंगे जहां से एक दूरगामी परिणाम निकले और जहां से वाकई परिस्थितियां सुधरने की दिशा में कुछ हो? एक और महत्वपूर्ण बिंदु अब मैं यहां पर उठाना चाहूंगी। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि ये इमरजेंसी की याद दिलाता है। ठीक है, इमरजेंसी की याद दिलाता है, इमरजेंसी का जिक्र हमेशा आएगा जब जब ये डिस्कोर्स स्थापित होगा कि लोकतंत्र से जब समझौता हुआ, लोकतंत्र को कुचल दिया गया, तब तब ये किस्सा सामने आएगा। लेकिन उससे आगे की बात है कि बैन, बॉयकॉट, ये परिस्थितियां पहली बार नहीं हुई हैं। 2014 का एक मामला अब बार बार निकलकर सामने आ रहा है, जहां पर बीजेपी ने एनडीटीवी का बहिष्कार किया था और ये कह दिया था कि हम बाकायदा प्रेस रिलीज जारी करके ऑफिशियल स्टैंड लेते हुए कहा कि हम अपने प्रवक्ताओं को यहाँ नहीं भेजेंगे। वहाँ एक संस्थान के खिलाफ फैसला लिया गया। क्यों लिया गया? क्योंकि एनडीटीवी के डिजिटल प्लेटफॉर्म ने एक खबर ऐसी छापी जिसमें दिवंगत सुषमा स्वराज जी को गलत तरह से कोट कर दिया गया। 2014 का ये मामला था, उस समय बीजेपी की सरकार सत्ता में नहीं आई थी केंद्र में, और ये कहते हुए सुषमा स्वराज जी को कोट कर दिया गया कि अगर देश में मोदी लहर है तो फिर नरेंद्र मोदी अपने लिए सेफ सीट वाराणसी क्यों खोज रहे हैं। बीजेपी ने कहा ऐसी कोई बात नहीं हुई, गलत तरह से सुषमा स्वराज जी को कोट किया गया और चैनल ने भी ये माना कि हाँ ये गलती उनसे हुई है। उसको लेकर एक नोट चैनल की तरफ से भी रिलीज किया गया, लेकिन चैनल का ये कहना था कि ये गलती हमारे डिजिटल डेस्क से हुई, लेकिन टेलीविजन पर हमने ऐसी कोई खबर प्रसारित नहीं की थी। लेकिन चैनल की तरफ से दी गई ये दलील या ये सफाई बीजेपी को पसंद नहीं आई और विपक्ष में रहते हुए भी, ऑपोजिशन में रहते हुए भी उन्होंने स्टैंड लिया, एक पूरे संस्थान को जो है बॉयकॉट किया कि हम नहीं आएंगे, आप हमारी छवि खराब कर रहे हैं। तो अगर विपक्ष में रहते हुए आपको ये अधिकार था कि जहां पर आपको एक न्यूज़ चैनल की बात खराब लगी या आपको लगा कि उन्होंने गलत तरह से खबर दिखाई, तो आपने ये स्टैंड लिया कि हम वहां नहीं जाएंगे। आज के दौर में अगर विपक्ष का गठबंधन यही स्टैंड ले रहा है तो फिर आप उसकी तुलना इमरजेंसी से कैसे कर रहे हैं? ये सवाल बीजेपी के लिए है कि आज जब आप उनकी तुलना कर रहे हैं कि ये इमरजेंसी जैसी परिस्थितियां खड़ी कर रहे हैं, तो फिर जब आपने ऐसा किया था तो आपका किया हुआ सही और उनका किया हुआ गलत कैसे हो सकता है? सैद्धांतिक रूप से मैं मीडिया पर किसी भी तरह के बहिष्कार या बैन का समर्थन कभी नहीं करूंगी, ये सही नहीं है। लेकिन फिर मीडिया को भी, हमें भी अपने भीतर झांकने की ज़रूरत है कि आखिर ऐसी परिस्थिति क्यों खड़ी हो रही है।
ये हालात ही क्यों पैदा हो रहे हैं? और यहाँ से इससे बड़ी तस्वीर जो एक संकट के रूप में आगे दिखाई देती है कि अगर आज समाज, देश आपको दो वर्गों में इस खबर पर भी बटा हुआ दिखाई देता है कि कुछ लोग ये कह रहे हैं कि बैन करना सही, बॉयकॉट करना सही है, कुछ लोग कह रहे हैं गलत है, या कुछ लोग कह रहे हैं कि ये तो होता ही रहता है। जिस तरह का एनालिसिस एक हमने भी इस वीडियो में दिया, यहाँ से नुकसान सिर्फ और सिर्फ मीडिया का है, यहाँ से नुकसान सिर्फ और सिर्फ लोकतंत्र में मीडिया की जो जगह है उससे होने वाले कॉम्प्रोमाइजेज और समझौते का है। क्यों मैं ऐसा कह रही हूँ कि अगर आज विपक्ष का गठबंधन ये डिसीजन ले रहा है, 28 पार्टियां मिलकर ये डिसीजन ले रही हैं कि हम 14 एंकर्स को बैन कर देते हैं, 14 पत्रकारों को बैन कर देते हैं, तो कल को किसी को भी कोई भी सवाल जब पसंद नहीं आएगा तो वो किसी को भी बैन करता हुआ चलेगा, बहिष्कार करता हुआ चलेगा। और अगर ये बहिष्कार इस तरह से होने लगेंगे तो फिर जब हम अभिव्यक्ति की आज़ादी की बात करते हैं, जब हम फ्री स्पीच की बात करते हैं, जब हम कठिन सवालों की बात करते हैं, जब हम व्यवस्थाओं से पूछे जाने वाले सवालों की बात करते हैं, जहां पर हम सरकार की नीतियों की आलोचनाओं की बात करते हैं, जहां पर हम सरकार के जो प्रमुख चेहरे हैं उनसे इस कठिन सवाल पूछने की बात करते हैं, तो ये परिस्थिति जो आज खड़ी हुई है ये उन सारी परिस्थितियों को बौना कर देगी, कमजोर कर देगी, जहां पर सवाल पूछने का स्पेस ही नहीं बचेगा। तो एक दर्शक के नाते मैं आपके ऊपर ये छोड़ती हूँ कि आप तय करिए कि क्या हमें एक ऐसा देश और समाज बनाना है जहां पर सवाल पूछने की भी आज़ादी ना हो। बहुत धन्यवाद। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। आप मेरा पिछला वीडियो भी ज़रूर इस विषय पर देखिएगा और अपने कमेंट्स में मुझे ज़रूर जाहिर करिए कि इस पर आपकी क्या राय है, क्योंकि आपकी राय लोकतंत्र को और मजबूत बनाएगी। न्यूज़ BEATZ को सहयोग करने के लिए आप चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं। बहुत धन्यवाद।